इस बच्ची का नाम सरोज है ये रॉनर। ये एक कायर मा और इस मुल्जिम ही जैसे एक धोके बाद बाब की बेटी है। चानते हैं वो बदनसीब मा कौन है ये रॉनर। वो मैं हूँ ये रॉनर। ये रॉनर। ये मेरी बेटी है। मैं एक बिन बिहाई मा हूँ। इसका बाप इलाबाब में मेरे पिता का जूनियर था। उसने मुल्जिम ही की तरह मुझ पर डोरे डाले। और नतीजे की तौर पर एक दिन मुझे पता चला कि मैं उसकी बच्ची की मा बनने वाली हूँ। चुनाचे चुप चाप किसी को कुछ बताय बिना वो एक बड़े शहर में जाकर प्रैक्टिस करने लगा। और आज वो इस बड़े शहर का एक बहुत बड़ा वकील है। मेरे पिता एक इजददार आदमी थे। उन्हें डर था कि अगर किसी को भनक भी पड़ गई तो उनकी इजद खाक में मिल जाएगी। इसलिए चुप चाप इलहाबाद से दूर एक maternity home में ये बच्ची पैदा हुई। लेकि मुझसे ये कहा गया कि मैंने एक मुर्दा बच्ची को जनन दिया था। इलहाबाद में मेरा दिल नहीं लगा तो मैं यहां कर practice करने लगी। और ये बच्ची जिसके माबाब जिन्दा थे और जिनके घरों में रुपे की रेल पेल थी। एक अनात आश्रम में पलती रही। लेकिन मेरी पिता के आत्मा पर एक बोच था। इसलिए मरते मरते उन्हेंने मुझे ये बताया कि मेरी बच्ची जिन्दा है और कहा है। तो मैं ऐसे पने पास ले आए। मैं आज भरी अदालत में तुछ से हाल चोड़कर ठ्षमा मांगती हूँ बेटी। तेरा बाप एक सर बुलंद आदमी है। बहुत पैसे वाला। बड़ी उस्दद वाला। मगर तू जिसके दिल में भास बनकर कभी नहीं खटकी। जिसने तेरी मां से कभी ये नहीं पूचा कि तेरा हश्र क्या हुआ। ये रॉनर इस बच्ची के बाप का नाम है शिरी दयाशंकर राय। कि मालती इस खांदान का पहला हाथता नहीं है। ये इस खांदान की परंपरा है ये रॉनर।